Indian captain Rohit Sharma की लगभग 14 महीने बाद Afghanistan के खिलाफ T20I टीम में वापसी हुई। वापसी इतनी मजेदार थी कि जिसकी वजह से ये मैच यादगार बन गया। इस मैच में कई ऐसे लम्हे आए जब Rohit काफी खुश दिखे तो कभी काफी नाराज, कभी कैच छूटने पर गुस्सा दिखे तो कभी रन आउट होने के बाद गाली देते हुए दिखाई दिए। तो चलिए आपको दिखाते हैं Rohit के कमबैक के कुछ इंटरेस्टिंग मोमेंट्स। तो नंबर फर्स्ट, सबसे पहले बात करते हैं Toss की। Toss के बाद Murali Karthik ने जब Rohit से playing 11 के बारे में पूछा तब Rohit ने कहा कि वो उन प्लेयर के नाम बताएंगे जो इस मैच में नहीं खेल रहे हैं। उसके बाद उन्होंने संजू सैमसन, यशस्वी जायसवाल और आवेश खान का नाम लिया और चौथे खिलाड़ी का नाम भूल गए। Rohit के साथ ऐसा पहले भी हो चुका है जब वो Toss के समय ये बताना भूल गए थे कि वो पहले बैटिंग करेंगे या बॉलिंग। Virat Kohli ने एक इंटरव्यू में Rohit के इस भूलने की आदत के बारे में भी बताया था। नंबर सेकंड, Rohit ने खोया अपना आपा। Afghanistan की एक सौ अट्ठावन रनों के जवाब में बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम की तरफ से Rohit ने ओपन किया और पहली गेंद को अच्छे से टाइम भी किया और दूसरी गेंद को उन्होंने आगे निकलकर खेला, लेकिन शॉर्ट मिड ऑफ पर जाकर जारदान ने गेंद रोक ली। उसी समय Rohit ने एक रन लेने की कोशिश की और दौड़ते हुए दूसरे छोर पर पहुंच गए, लेकिन शुभमन गिल के साथ तालमेल की कमी की वजह से वो रन आउट हो गए। आउट होने के बाद Rohit का गुस्सा शुभमन पर फूटा और वो उन पर झल्लाते दिखे। नंबर थर्ड, Rohit ने एक बार फिर से शानदार कप्तानी दिखाई। Rohit ने अक्षर पटेल और वॉशिंगटन सुंदर से पावर प्ले में गेंदबाजी करवाया, जबकि रवि बिश्नोई को बीच के ओवरों के लिए बचाया। सुंदर को 19वें ओवर में भी गेंदबाजी दी। मैच के बाद Rohit ने कहा कि उनके गेंदबाज किसी भी परिस्थिति में गेंदबाजी के लिए तैयार रहने चाहिए। सुंदर ने 19वें ओवर में 13 और अर्शदीप ने 20वें ओवर में 15 रन दिए। इसके बावजूद भारतीय टीम Afghanistan को एक सौ अट्ठावन रन पर रोकने में कामयाब रही। इसके अलावा Rohit ने कप्तानी में ओवर रेट का भी बखूबी ख्याल रखा। नए नियम के तहत 3 बार 60 सेकंड के अंदर ओवर शुरू करने में विफल रहे। बल्लेबाजी टीम को 5 रन पेनाल्टी के तौर पर दिए जाएंगे। हालांकि जब भारत ने 20वां ओवर शुरू किया वो 2 ओवर्स आगे थे। नंबर फोर्थ, Rohit को अंपायर से मिली फटकार। मैच के दौरान Mohali के ठंडे मौसम में काफी बार Rohit को गर्म पानी के बैग से हाथ सेकते हुए देखा गया। कई बार गेंद Rohit के हाथ पर लगी, जिसकी वजह से वो काफी दर्द में दिख रहे थे, जिसकी वजह से वो समय-समय पर गर्म पानी के बैग से हाथ सेकते दिखे ताकि उनके हाथ गर्म रहें और चोट महसूस न हो। बार-बार उनको ऐसा करते देख अंपायर ने ऐसा करने से रोक दिया। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।